आप देख रहे हैं खबर दोपहर। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ ऐश्वर्या कपूर। आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त के मुख्य समाचारों के साथ। नोटबंदी के बाद टैक्स चोरी करना हुआ मुश्किल। नोटबंदी की दूसरी सालगिरह पर वित्त मंत्री अरुण जेटली का फेसबुक पोस्ट। कहा, अर्थव्यवस्था को ठीक करने के लिए नोटबंदी जरूरी फैसलों की एक कड़ी। ब्लैक मनी पर कार्रवाई से लेकर डिजिटल लेन देन और टैक्स कलेक्शन में इजाफा। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की 32 उम्मीदवारों की तीसरी सूची जारी। अब तक पाँच सौ तिरानवे उम्मीदवारों ने भरा पर्चा। नामांकन की आखिरी तारीख कल। दीपावली के बाद दिल्ली में बेहद खतरनाक स्तर पर प्रदूषण। सुप्रीम कोर्ट की ओर से तय सीमा के बाद भी हुई जमकर आतिशबाजी। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की राजधानी दिल्ली में ट्रकों के प्रवेश पर आज से 10 नवंबर तक रोक की सिफारिश। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने देश के महाधिवक्ता जेफ सेशंस को पद से हटाया। अस्थायी तौर पर चीफ ऑफ स्टाफ मैथ्यू लेंगे जगह। कैबिनेट, प्रशासन और व्हाइट हाउस में भी बदलाव के संकेत। और चाइना ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारतीय खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन जारी। किदाम्बी श्रीकांत, चिराग शेट्टी और सात्विक साई टूर्नामेंट के प्री क्वार्टर फाइनल में। महिला एकल में पीवी सिंधु का सामना आज थाईलैंड की बुसाना से। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, नोटबंदी के दो साल पूरा होने के मौके पर वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि अर्थव्यवस्था को औपचारिक रूप देने के साथ ही इससे टैक्स का दायरा भी बढ़ा है। नोटबंदी के प्रभाव शीर्षक से लिखे फेसबुक पोस्ट में अरुण जेटली ने कहा कि नकदी प्रधान भारत को डिजिटाइजेशन की ओर लाने के लिए सिस्टम को झकझोरना जरूरी था। अरुण जेटली ने ब्लैक मनी पर कार्रवाई से लेकर डिजिटल लेन देन और कर संग्रह में बढ़ोतरी समेत नोटबंदी की कई उपलब्धियाँ गिनाई। वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार ने नोटबंदी के जरिए सबसे पहले भारत के बाहर जमा काले धन को निशाना बनाया। सरकार ने काला धन रखने वालों को जुर्माना देकर पैसा देश में वापस लाने को कहा, लेकिन जिन्होंने ऐसा नहीं किया वे अब ब्लैक मनी एक्ट के तहत मुकदमा झेल रहे हैं। उन्होंने कहा कि बैंकों में आए नोटों से बैंकों को कर्ज देने की क्षमता बढ़ी है। कई लोगों ने पैसे निवेश करने के लिए म्यूचुअल फंड का सहारा लिया और ये रकम भी फॉर्मल सिस्टम का हिस्सा हो गई।
आलोचकों को जवाब देते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि नोटबंदी का मकसद नोट जब्त करना नहीं था, बल्कि इसका बड़ा लक्ष्य नोटों को फॉर्मल इकोनॉमी में लाना था और इसे रखने वालों से टैक्स वसूलना था। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि मई 2014 में जहां आयकर रिटर्न भरने वालों की तादाद तीन करोड़ अस्सी लाख थी, वहीं एनडीए सरकार के पहले चार साल में ये बढ़कर छह करोड़ छियासी लाख तक पहुंच गई और सरकार के पांच साल के कार्यकाल तक ये दोगुनी हो जाएगी। वित्त मंत्री ने यह भी लिखा कि वित्त वर्ष 2018-19 में 31 अक्टूबर 2018 तक जो पर्सनल इनकम टैक्स जमा हुए हैं वो पिछले बार के मुकाबले बीस दशमलव दो फीसदी ज़्यादा हैं और कॉरपोरेट टैक्स भी उन्नीस दशमलव पाँच फीसदी ज़्यादा जमा हुए हैं। उन्होंने लिखा कि नोटबंदी सरकार के अहम फैसलों की एक कड़ी है जो अर्थव्यवस्था को ठीक करने के लिए ज़रूरी है। नोटबंदी और जीएसटी ने नकदी लेन देन पर बड़ा प्रहार किया। डिजिटल ट्रांजैक्शन में वृद्धि साफ-साफ दिख रही है। अप्रत्यक्ष कर में बड़े इजाफे का फायदा केंद्र और राज्य दोनों सरकारों को हुआ है। सरकारों ने इस से अतिरिक्त रकम का इस्तेमाल बेहतर बुनियादी ढांचे के निर्माण, सामाजिक क्षेत्र और ग्रामीण भारत के उत्थान में किया है। और अब बात पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की। सबसे पहले बात मध्य प्रदेश की। बीजेपी ने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए आज तीसरी सूची जारी की। इस सूची में बत्तीस उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया गया है। इससे पहले पांच नवंबर को दूसरी सूची जारी की गई थी, जिसमें सत्रह उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की गई थी। वहीं बीजेपी ने पहली सूची में एक सौ सतहत्तर उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की थी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने कल उनतीस उम्मीदवारों की चौथी सूची जारी की। इनमें सत्ताईस नए नाम हैं, जबकि पहले से घोषित दो प्रत्याशियों को बदला गया है। इसी के साथ कांग्रेस ने अपने कुल दो सौ तेरह प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है। पहले कांग्रेस ने मंगलवार को तीसरी लिस्ट जारी की थी, जिसमें तेरह उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया गया था। वहीं दूसरी सूची में सोलह और पहली सूची में एक सौ पचपन उम्मीदवारों की घोषणा की गई थी।
मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए कल तक उम्मीदवार नामांकन दाखिल कर सकेंगे। अब तक पाँच सौ तिरानवे उम्मीदवार नामांकन दाखिल कर चुके हैं। नामांकन पत्रों की जांच 12 नवंबर को होगी और 14 नवंबर तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकेंगे। बीजेपी और कांग्रेस में कुछ सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा को लेकर चर्चा जारी है। दोनों ही राजनीतिक दलों में कुछ हाई प्रोफाइल सीटों को लेकर विचार विमर्श जारी है। राज्य में चुनाव प्रचार भी जोर पकड़ने लगा है। यहां मुख्य मुकाबला सत्तारूढ़ बीजेपी और कांग्रेस के बीच है। दोनों ही पार्टियां मतदाताओं को अपने पक्ष में करने में लगी हैं। राज्य में 28 नवंबर को मतदान होना है। वोटों की गिनती 11 दिसंबर को होगी। और मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की घोषणा के साथ लागू ही आदर्श आचार संहिता के बाद कानून व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए अब तक इकतीस हजार छह सौ छत्तीस और जमानती वारंट जारी किए गए हैं। इस अवधि में दो हजार नौ सौ चौंतीस अवैध हथियार जब्त किए गए और दो लाख तिरपन हजार पाँच सौ साठ हथियार राज्य के विभिन्न पुलिस थानों में जमा किए गए। बात छत्तीसगढ़ की, वहां पहले दौर का चुनाव प्रचार अब चरम पर है। सभी पार्टियां मतदाताओं को अपने पक्ष में करने में जुटी हुई हैं। छत्तीसगढ़ में प्रथम चरण के तहत जिन 18 सीटों पर 12 नवंबर को मतदान होना है, वहां 190 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। पहले चरण के मतदान में पहले चुनाव आयोग ने उड़ीसा सरकार से छत्तीसगढ़ से लगती सीमा को सील करने को कहा है। दूसरे चरण के लिए 1100 से ज्यादा उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। दूसरे चरण में बहत्तर निर्वाचन क्षेत्रों के लिए 20 नवंबर को मतदान होगा। वीटो वोटों की गिनती 11 दिसंबर को होगी। प्रदेश में कांग्रेस, बीजेपी और आम आदमी पार्टी ने सभी 90 विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। वहीं बहुजन समाज पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ गठबंधन करके चुनाव लड़ रहे हैं। और चुनाव आयोग ने छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनावों में महिलाओं को प्रोत्साहित करने के लिए अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्रों में संगवाड़ी मतदान केंद्र स्थापित किए हैं। इन मतदान केंद्रों में मतदान अधिकारियों, निरीक्षकों और सुरक्षा कर्मियों समेत केवल महिलाओं को तैनात किया जाएगा। राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी सुब्रतो साहू के मुताबिक हर एक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में महिलाओं के लिए पांच-पांच संगवाड़ी मतदान केंद्र बनाए गए हैं।
छत्तीसगढ़ में हो रहे विधानसभा चुनाव में बस्तर क्षेत्र की अलग अहमियत है। यहाँ 12 विधानसभा सीटें हैं जिनके लिए 12 नवंबर को मतदान होगा। इस क्षेत्र पर सभी राजनीतिक दलों की निगाहें टिकी हुई हैं। फिलहाल कुछ समय पहले तक नक्सलियों का गढ़ माने जाने वाले बस्तर का आम वोटर अब विकास की राह तक रहा है और अपने प्रतिनिधि से उसे काफी उम्मीदें हैं। अपनी वोट यात्रा के दौरान हमारे संवाददाता नवविक्रम सिंह क्षेत्र के कई हस्तशिल्पकारों से मिले और उनसे उनके मन को जानने की कोशिश की कि वो कैसा प्रतिनिधि चुनना चाहेंगे।
RSTV की वोट यात्रा में हम पहुँचे हैं बस्तर, जो इलाका बेहद संवेदनशील माना जाता है।
प्रकृति की गोद में बसे बस्तर के हर मोड़ पर कुछ अनोखा है। बस्तर का हस्तशिल्प दुनिया भर के कला प्रेमियों में एक अलग जगह रखता है। इसमें इस आदिवासी बाहुल्य अंचल की आदिम संस्कृति की सौंधी महक बसती है। बस्तर के आदिवासी समुदाय अपनी इस दुर्लभ कला को पीढ़ी दर पीढ़ी संजोते आ रहे हैं। हम पहुँचे शिल्पग्राम परचनपाल, जहाँ प्रशासन की मदद से इस पुरातन कला को नई पहचान दिलाने की कोशिश की जा रही है। यहाँ आने का मकसद था हस्तशिल्प के इन शिल्पियों के जीवन और समाज में क्या मुद्दे हैं, इन्हें जाना जाए।
आराधना, ये बताइए कि जो आप लोग कब से सीख रहे हैं और यहाँ जो हस्त शिल्प में जो सरकार की तरफ से आपको किस तरीके से मदद दी गई?
सर हम इसको हो गया हमारा ट्रेनिंग अभी चल रहा है, अभी एक महीना हो गया है, दूसरा महीना स्टार्ट हो गया ट्रेनिंग का।
हाँ। हाँ।
और अच्छा है, ठीक है सर।
कैसा लग रहा है यहाँ आकर, क्या नया सीखने को मिला है?
सर सर अच्छा लग रहा है, काम कर रहे हैं तो।
शोभा जी, ये बताइए कि ये जो आप कब से कर रही हैं हस्त शिल्प का जो ये काम है, ये कब से कर रही हैं और बीते सालों में कितना बदलाव हुआ है? पहले घर में बनाती थी तो कितना फायदा होता था, अब किस तरीके से जीवन में बदलाव आया?
मेरा पंद्रह साल से काम कर रही हूँ।
हाँ।
शुरू शुरू में मेरा कम आमदनी होता था और करते करते ज्यादा जानकारी मिली है, उसके कारण मेरे को और अच्छा फायदा हो रहा है।
हाँ।
अच्छा से कच्चा माल मिल रहा है, अच्छा से ला के सामान बनाती हूँ, अच्छा से मार्केट मिल रहा है। और हमारे ऑफिस से भी हम लोग लेन देन करते हैं, वहाँ पे भी देते हैं, वहाँ पे भी बेचते हैं।
चुनाव देना तो चाहेंगे लेकिन नेता भी अच्छा चाहिए, जैसे पढ़ाई के लिए अच्छा मतलब रोजगार भी अच्छा से अच्छा चाहिए, तो हम मतलब चुनाव देना चाहेंगे।
तो अच्छा नेता भी चाहिए देंगे तो।
नेता तो अच्छे चाहिए सर, रोजगार भी चाहिए, पढ़ाई भी चाहिए, सड़क भी चाहिए, सभी सभी सुविधा चाहिए।
हाँ। हाँ, पढ़ाई, सड़क,
बस्तर डिवीजन में 12 असेंबली सीट्स हैं। बीजापुर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर, कोंडागांव और केशकाल। जिले में करीब साढ़े पांच लाख मतदाता हैं और चुनाव आयोग की कोशिश है कि मतदाता निडर और निष्पक्ष होकर मतदान करें और मत प्रतिशत आगे बढ़ाया जा सके।
बस्तर जिले में systematic voters education and awareness programme के अंतर्गत हम लोग मतदाता जागरण अभियान गांव-गांव में संचालित कर रहे हैं, जिसमें हाट बाजार में कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जागरूकता के लिए मतदाता की रैली आयोजित की जा रही है, साइकिल रैली के माध्यम से, मशाल रैली के माध्यम से रैली कर रहे हैं। घर घर दस्तक अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें घर घर जाके जो हमारे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, रोजगार सहायक, जो फील्ड का अमला है, बूथ लेवल ऑफिसर है, ये सब लोग घर घर जाके बता रहे हैं कि आपको 12 तारीख को सुबह 8 से 5 के बीच में बस्तर जिला में मतदान में निकटस्थ मतदान केंद्र में जाके मतदान करना है। साथ साथ गोंडी, हल्बी स्थानीय भाषाओं का भी उपयोग किया जा रहा है और रंगोली प्रतियोगिता, विभिन्न प्रतियोगिता के माध्यम से प्रचार अभियान संचालित किया जा रहा है।
अतीत में बस्तर जिले में बीजेपी और कांग्रेस में सीधा मुकाबला होता आया है, लेकिन इस बार अजीत जोगी की छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस के मैदान में उतरने से मुकाबला त्रिकोणीय हो गया है। इसके साथ ही मैदान में उतरे नए उम्मीदवार भी राष्ट्रीय पार्टियों का खेल बिगाड़ सकते हैं।
RSTV वोट यात्रा की बस्तर से अगली कड़ी में जानेंगे बस्तर में नई उम्मीदों को लेकर आया नगरनार का स्टील प्लांट, साथ ही जानेंगे युवाओं के मुद्दे।
मिजोरम में निर्वाचन आयोग का एक उच्च स्तरीय दल मौजूदा गतिरोध के बारे में शुक्रवार को राज्य सरकार के अधिकारियों और एनजीओ समिति के नेताओं के साथ और बातचीत करेगा। समिति राज्य के प्रधान गृह सचिव को हटाए जाने के मामले और राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी एसपी शशांक के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रही है। निर्वाचन आयोग के इस उच्च स्तरीय दल का नेतृत्व उप निर्वाचन आयुक्त सुदीप जैन करेंगे। इस महीने की 28 तारीख को मिजोरम में विधानसभा चुनाव होने हैं। मिजोरम के मुख्यमंत्री लंथन हवला सेरचिप विधानसभा सीट से अपना नामांकन पत्र दाखिल करने में नाकाम रहे। ऐसा आंदोलनकारियों के राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी को हटाए जाने की मांग को लेकर निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय के सामने धरने पर बैठे रहने के कारण हुआ। मुख्यमंत्री दो सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं। अतिरिक्त उपायुक्त के मुताबिक उपायुक्त कार्यालय की आसपास की स्थिति पर विचार करते हुए मुख्यमंत्री ने अपने गृह निर्वाचन क्षेत्र से नामांकन दाखिल करने का अपना विचार बदल लिया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अपने परिवार और कर्मचारियों के साथ उपराष्ट्रपति आवास में कल दीपावली मनाई। इस मौके पर उन्होंने सुरक्षा बलों को मिठाइयां भी बांटी और दीपावली की शुभकामनाएं दी। सुरक्षा बलों ने भी उपराष्ट्रपति को उपहार भेंट किए। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने देशवासियों को रोशनी के त्योहार की बधाई देते हुए कहा कि बुराइयों को छोड़कर अच्छे मन से आगे बढ़ना ही दीपोत्सव का मुख्य उद्देश्य है।
ये दीपोत्सव हम सब के लिए शुभमय हो, मंगलदायक हो, ऐसा मेरा भगवान से प्रार्थना है। दीपोत्सव का अवसर पर सभी देशवासी अपना संस्कृति, अपना परंपरा, अपना जीवन पद्धति को हमेशा याद रखकर हमारा नया पीढ़ी को उसके बारे में अवगत कराना और जो बुराइयाँ है उसको छोड़ के अच्छी मन से सब लोग मिलकर आगे बढ़ना ये उत्सव में एक मुख्य उद्देश्य है। और इस संदर्भ में सीमा में हमारा देश का रक्षा करने वाले सिपाही और यहाँ हमारा इलाका में भी सुरक्षा में जो दायित्व निभा रहे उनको विशेष रूप से मैं शुभकामना देना चाहता हूँ। कारण क्या है, वो लोग अपना परिवार को छोड़ के देश के लिए, समाज के लिए, हम सब के लिए वो लोग सेवा कर रहे, इसलिए उनको विशेष रूप में शुभकामनाएं।
वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सरकार ने रक्षा क्षेत्र को मजबूती प्रदान करने के लिए कई कदम उठाए हैं। उत्तराखंड में भारत चीन सीमा पर हर्षिल में बुधवार को दीपावली के मौके पर सेना और आईटीबीपी जवानों को संबोधित करते हुए उन्होंने ये बात कही। उन्होंने कहा कि भारत रक्षा क्षेत्र में लगातार आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि सेना की भावनाओं के मद्देनजर प्रधानमंत्री बनने के बाद ओआरओपी के सपनों को पूरा करना उनकी जिम्मेदारी थी, जिसे उन्होंने पूरा किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने जवानों को बधाई देते हुए कहा कि दूर दराज की बर्फीली पहाड़ियों पर उनके निष्ठापूर्ण काम से देश मजबूत बन रहा है। उन्होंने कहा कि भारतीय सशस्त्र बलों को दुनिया भर में और विशेष रूप से संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षक अभियान में काफी प्रशंसा और सराहना मिली है। संबोधन के बाद प्रधानमंत्री ने जवानों को मिठाइयां भी बांटी। 7,860 फीट की ऊंचाई पर स्थित हर्षिल में प्रधानमंत्री ने जवानों के साथ करीब सवा घंटे का वक्त बिताया।
प्रकाश में अभय का वरदान, निर्भीकता का वरदान होता है। ये अभय क्यों आता है? अभय इसलिए आता है कि दिया खुद जल करके प्रकाश फैलाता है। आज देश में भी अभय आपके कारण आता है कि आप अपने आप को कष्ट दे करके, साधना करके, जीवन को गालते गालते उस प्रकाश को फैलाते हैं जो देश में अभय का वरदान देता है। तो आप एक प्रकार से वो अभय के दाता हैं जो देशवासियों को मिलता है। आज जब मैं आपके बीच आया तो मैं आपके गुरुजनों को, जिन्होंने आपको राष्ट्र के यज्ञ के अंदर आहुति देने के लिए प्रेरणा दी, आपके माता पिता जिन्होंने आपको मातृभूमि के लिए जीवन खपाने की प्रेरणा दी, संस्कार दी, शिक्षा दी, इसलिए मैं आपका अभिवादन करने के साथ साथ आपके माता पिता को नमन करना चाहता हूं, आपके गुरुजनों को नमन करना चाहता हूं कि जिन्होंने ऐसे वीर पुत्रों को जन्म दिया, ऐसे वीर पुत्रों को तैयार किया जिसके लिए पूरा हिंदुस्तान आन बान शान के साथ गर्व करता है। ऐसे वीरों के बीच दीपावली मनाना मेरे लिए अपने आप में एक बहुत बड़ा सौभाग्य है।
और रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने देश के जवानों को सोशल मीडिया पर होने वाली नकारात्मक बातों पर भरोसा नहीं करे, ये कहा है। अरुणाचल प्रदेश में हालू लियांग में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर जवानों से बातचीत में कल उन्होंने फेसबुक और ट्विटर पर सेना के बारे में नकारात्मक खबरों से जवानों को दूर रहने की सलाह दी। दीपावली के अवसर पर रक्षा मंत्री ने जवानों के बीच मिठाइयां और चॉकलेट भी बांटी। रक्षा मंत्री ने सरकार की प्रतिबद्धता दोहराई कि सीमा चौकियों पर तैनात सभी जवानों को ए के फोर्टी सेवन जैसे नवीनतम हथियार उपलब्ध कराए जाएंगे। सीमा पर बीएसएफ के जवानों ने भी दीपावली मनाई। जम्मू कश्मीर में पुंछ और पश्चिम बंगाल में भारत बांग्लादेश सीमा पर तैनात जवानों ने भी पूरे हर्षोल्लास के साथ दीपावली मनाई।
मत देखिए,
और दुनिया भर के नेताओं ने भारतीयों को दीपावली की शुभकामनाएँ दी। यूएई के उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री शेख मोहम्मद बिन राशिद ने ट्विटर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सभी भारतवासियों को दीपावली की शुभकामनाएँ दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी ने भी उन्हें शुभकामनाएँ देते हुए कहा कि आपकी व्यक्तिगत प्रतिबद्धता से भारत और यूएई के संबंधों को और मजबूती मिलेगी। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भी दीपोत्सव की बधाई दी थी। उन्होंने कहा कि रोशनी का ये त्योहार भारत और अमेरिका की दोस्ती के इजहार का विशेष मौका है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका की प्रथम महिला, उनकी पत्नी मेलानिया ने भी दीपावली की शुभकामनाएँ दी हैं। राष्ट्रपति ट्रंप ने अमेरिका के विकास में भारतीय अमेरिकियों के योगदान की भी तारीफ की। और संयुक्त राष्ट्र की डाक शाखा ने दीपावली के मौके पर ऐसे टिकट जारी किए हैं जिन पर दिए बने हुए हैं। एक दशमलव एक पाँच डॉलर की कीमत के इन डाक टिकटों में दियों की तस्वीर के साथ साथ यूनाइटेड नेशंस लिखा हुआ है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि सैयद अकबरुद्दीन ने एक ट्वीट के जरिए संयुक्त राष्ट्र का आभार जताया है। ये डाक टिकट संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय स्थित डाकघर में और ऑनलाइन भी उपलब्ध हैं। इसके अलावा दीपावली पर संयुक्त राष्ट्र की तरफ से भी एक ट्वीट करके शुभकामना संदेश जारी किया गया और इसमें भी इन टिकटों की तस्वीर साझा की गई। इस ट्वीट में लिखा गया कि रोशनी के इस त्योहार के दौरान मिट्टी के दिए जलाए जाते हैं, जो बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। और दीपावली के बाद प्रदूषण स्तर खतरनाक स्तर पर पहुँच चुका है। आज सुबह दिल्ली में पाँच बजे के करीब एयर क्वालिटी इंडेक्स पीएम 2.5 रहा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद तय रात आठ से 10 बजे की समय सीमा के बाद भी दिल्ली के कई इलाकों में लोग आतिशबाजी करते हुए नजर आए। पटाखों की वजह से दिल्ली के हवा की गुणवत्ता बुधवार रात बेहद खराब श्रेणी में पहुँच गई थी। और उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी के उनके इक्यानवे जन्मदिन पर शुभकामनाएँ दी हैं। इस मौके पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी के घर पर पहुँचे और उन्हें शुभकामनाएँ दी। उपराष्ट्रपति ने ट्विटर पर लिखा कि लालकृष्ण आडवाणी का राजनैतिक जीवन, सार्वजनिक जीवन में आचरण की शुचिता और विचार की शुद्धता का जीवंत उदाहरण रहा है। उन्होंने लिखा कि आडवाणी जी ने अपने यशस्वी संसदीय जीवन में जनप्रतिनिधियों की वर्तमान और भावी पीढ़ियों के लिए सर्वोच्च लोकतांत्रिक संसदीय परंपराओं में के मानदंड स्थापित किए हैं, जिनके पालन से हमारी विधायी निकायों की प्रामाणिकता बनेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बीजेपी के, के वरिष्ठ नेता और सांसद लालकृष्ण आडवाणी को उनके जन्मदिन पर शुभकामनाएँ देते हुए कहा कि राष्ट्र निर्माण में उनका बहुत बड़ा योगदान है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि लालकृष्ण आडवाणी ने निस्वार्थ भाव से और सतत परिश्रम से बीजेपी को खड़ा किया है और आश्चर्यजनक रूप से कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाया है। और उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू फ्रांस के तीन दिवसीय दौरे पर कल रवाना होंगे। वो पेरिस में प्रथम विश्व युद्ध के अंत के शताब्दी समारोह में शामिल होंगे। इस मौके पर उपराष्ट्रपति भारतीय सशस्त्र बलों के मेमोरियल का भी अनावरण करेंगे। उपराष्ट्रपति पेरिस पीस फोरम के उद्घाटन समारोह में शिरकत करेंगे। इसका मकसद अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, शांति और सुरक्षा, पर्यावरण, विकास, डिजिटल और नई प्रौद्योगिकी के क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को और बेहतर बनाना है। इस फोरम में दुनिया भर से आए 50 देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल होंगे। उपराष्ट्रपति पेरिस में भारतीय समुदाय के लोगों को भी संबोधित करेंगे। बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय खबरों की ओर। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने देश के महाधिवक्ता जेफ सेशंस को पद से हटा दिया है। फैसले की जानकारी ट्वीट करते हुए राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि सेशंस की जगह अस्थायी तौर पर उनके chief of staff Matthew Whitaker लेंगे। राष्ट्रपति ट्रंप ने कानून व्यवस्था संभालने वाले अपने शीर्ष अधिकारी जेफ सेशंस में भरोसा खो दिया था। सेशंस ने बीते साल खुद को अमेरिकी चुनावों में रूस की कथित दखल की जांच से अलग कर दिया था। इसके बाद से उनके डेप्यूटी इस राजनीतिक रूप से बेहद अहम जांच को देख रहे थे। अमेरिका में मध्यावधि चुनावों के नतीजों के बाद राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने संकेत दिए हैं कि उनकी कैबिनेट में कुछ बदलाव हो सकते हैं। उन्होंने अपने प्रशासन और व्हाइट हाउस के कई वरिष्ठ पदों पर भी बदलाव का इशारा किया है। किदाम्बी श्रीकांत, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी चीन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। श्रीकांत ने पुरुष एकल के पहले दौर दौर में फ्रांस के ल्यूकास कॉर्वी को 21-12, 21-16 से हराया। अब उनका सामना इंडोनेशिया के टॉमी सुगार्तो से होगा। और पुरुष एकल में चिराग और सात्विक की जोड़ी ने डेनमार्क के मैडस कोल्डिंग और मैट पीटरसन की जोड़ी को 23-21, 24-22 से हराकर अगले दौर में जगह बना ली है। अगले दौर में भारतीय जोड़ी का मुकाबला इंडोनेशिया की जोड़ी से होगा। वहीं बात महिला एकल की करें तो पीवी सिंधु का सामना आज थाईलैंड की बुसाना से होगा। हालाँकि एचएस प्रणॉय टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। एचएस प्रणॉय को इंडोनेशिया के जोनाथन क्रिस्टी ने 21-11, 21-14 से मात दी।
तो इसी के साथ ख़बर दोपहर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।